गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सभी लोग सही होंगे। So welcome back to my channel and आज जो मैं आपके लिए एक जानकारी लेकर आया हूँ वो बहुत ही खास जानकारी है और इस वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिए, जिसमें कि आपको मैनपुरी से और एटा के बीच में जो नई रेलवे लाइन का सर्वे हुआ था वो पूरा पूरा हो चुका है और बस अब रेलवे बोर्ड की मंजूरी का इंतज़ार एटा ज़िले तक बिछाई जाएगी नई लाइन और हरी झंडी मिलने से सुगम होगा रेल का सफ़र एटा और मैनपुरी के लोगों के लिए। साथ ही साथ एटा जुड़ जाएगा सीधा मुंबई से। तो दोस्तों कहीं मत जाइएगा, देखिएगा ये पूरा वीडियो और इसको मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको न्यू नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और एटा से लेके एटा इटावा मैनपुरी ग्वालियर मुंबई के बीच में अगर कोई नई ट्रेन आएगी तो उसकी भी जानकारी आपको मिलती रहेगी। So please like, share and subscribe my channel. तो दोस्तों, यात्रियों के लिए रेल सफ़र आसान बनाने के लिए आने वाले दिनों में ज़िले में नई रेलवे लाइन बिछाने की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। सर्वे कार्य पूर्ण होने के बाद मैनपुरी इटावा एटा का जो मैनपुरी इटावा का जो रेलवे लाइन है वो एटा तक विस्तार किए जाने का प्रस्ताव रेलवे बोर्ड को भेज दिया गया है। अब बोर्ड की बस हरी झंडी मिलने का इंतज़ार है। जैसे ही हरी झंडी मिल जाएगी एटा मैनपुरी की जो रेलवे लाइन है वो बिछने स्टार्ट हो जाएगा। सो रेल नेटवर्क को और बेहतर करने के लिए केंद्र सरकार लगातार प्रयास कर रही है। कई साल पहले अस्तित्व में आई इटावा मैनपुरी रेल लाइन पर यात्रियों की संख्या कम होने के चलते इसका विस्तार करने के लिए रेलवे ने सर्वे कराया है। Etawah Mainpuri broad gauge railway line का विस्तार कर एटा तक बिछाने के लिए सर्वे कार्य कराया गया है। तकरीबन 60 किलोमीटर लंबी नई रेलवे लाइन के सर्वे कार्य के बाद इस लाइन को बिछाने की संस्तुति उत्तर मध्य रेलवे प्रशासन यानी प्रयागराज कर चुका है। तो हरी झंडी या तो मिल चुकी है, अब रेलवे बोर्ड की मंजूरी का इंतज़ार है। नई लाइन के अस्तित्व में आने की बहुत ज़्यादा संभावनाएँ हैं और इससे रेलवे के यात्री हैं उनका जो सफ़र है बहुत आसान हो जाएगा। और साथ ही साथ में एटा, आसपुर, मलावन और कुरावली होते हुए मैनपुरी तक बिछाई जाएगी ये रेलवे लाइन और एटा को दक्षिण भारत के लिए जोड़ा जाएगा। सो इटावा मैनपुरी रेलवे लाइन के विस्तार से एटा और मैनपुरी ज़िले के लोगों के आने वाले सालों में दक्षिण भारत के लिए ग्वालियर से सीधी ट्रेन पकड़ने में आसानी होगी। इस ट्रैक को बिछाने के लिए फ़िलहाल केंद्र सरकार रेलवे बोर्ड की रजामंदी का इंतज़ार है। रेलवे अधिकारियों के मुताबिक प्रस्ताव को मंजूरी मिलना बस शेष रह गया है। सो लाइन नई लाइन का सर्वे विस्तृत रिपोर्ट रेलवे बोर्ड को रेलवे बोर्ड को भेजी जा चुकी है।
बजट का प्रावधान होते ही रेलवे बोर्ड नई लाइन को मंजूरी दे सकता है। इस लाइन के अतिरिक्त एटा से कासगंज के बीच का जो दूरी है उसको भी रेलवे लाइन में प्रस्ताव भेजा गया था। सो दोस्तों, ये 2020 में ये ऑलरेडी सारा काम डन हो गया है। बस अब इन दो लाइनों को, एटा से कासगंज और Mainpuri Etah, इन दोनों रेलवे लाइन पर जो बजट है केंद्र सरकार की तरफ से वो अभी रिलीज़ नहीं हो रहा है। जैसे ही ये रिलीज़ होगा तो वैसे ही इस पर कार्य शुरू हो जाएगा। तो बस दोस्तों, ये थी एक जानकारी। जैसे कि कोई आपको पता ही होगा कि ये 2020 में इसका सर्वे ऑलरेडी सब कुछ डन हो चुका है। बस इसका जैसे ही बजट एक बार आ जाएगा, इस पर कार्य करना स्टार्ट हो जाएगा और एटा को सीधा मुंबई से जोड़ दिया जाएगा, जो कि एटा से मलावन, आसपुर, कुरावली, Mainpuri, Etawah, ग्वालियर होते हुए और भी बहुत सारे स्टेशन आएंगे, जैसे रतलाम हो गया मध्य प्रदेश के, राज मध्य प्रदेश के बहुत सारे स्टेशन आ जाएंगे, जिससे कि बहुत ज़्यादा लोगों को फ़ायदा होने वाला है। सो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि अभी आने वाले समय में जब ये रेलवे लाइन बिछेगी तो एटलीस्ट आप भी बोल सकते हैं कि यस, ये वही रेलवे लाइन है जिसके लिए मैंने भी आवाज़ उठाई थी, मैंने मैं कमेंट मैंने भी कमेंट किया था। सो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।